हेलो गाइज, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइज आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक Angle Grinder की wiring कैसे होती है। तो देखिए गाइज, ये हमारा एक Angle Grinder है। हो सकता है आपके पास भी सेम हो या फिर हो सकता है किसी अदर ब्रांड का हो, बोस, मकीता, हिकोकी, किसी भी ब्रांड का हो सकता है। हर एक Angle Grinder की wiring बिल्कुल सेम होती है, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो, चाहे वो अनब्रांडेड ही क्यों ना हो, उसकी wiring भी बिल्कुल सेम होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही wiring समझाऊंगा कि कैसे एक Angle Grinder की wiring हम कर सकते हैं। तो चलिए, तो इस wiring को समझने के लिए हम एक डायग्राम की हेल्प लेंगे, ना कि एक एक्चुअल Angle Grinder की, क्योंकि मुझे लगता है एक डायग्राम की हेल्प से हम इसको बेटर वे में समझ सकते हैं बजाय एक Angle Grinder के। फिर भी मैं आपके लिए एक अलग वीडियो डाल दूंगा जिसमें मैं आपको Angle Grinder की wiring को Angle Grinder की हेल्प से ही समझाऊंगा, लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ डायग्राम की हेल्प से समझते हैं कि इसकी wiring कैसे होती है। तो देखिए गाइज, हमारे Angle Grinder में सबसे मेन पार्ट होता है हमारी फील्ड कोयल। तो देखिए, ये हमारी Angle Grinder की एक फील्ड कोयल है। इसमें टोटल दो कोयल होती है, एक ऊपर वाली कोयल और एक नीचे वाली कोयल, और हर एक कोयल में से दो वायर निकलते हैं। जैसे कि ऊपर वाली कोयल है उसमें से हमारे दो रेड वायर निकल गए और जो नीचे वाली कोयल है उसमें से हमारे दो ब्लू वायर निकल गए। हो सकता है आपके Angle Grinder फील्ड कोयल से अलग कलर के वायर निकले, लेकिन वायर चार ही निकलेंगे और दोनों कोयल से दो दो वायर ही निकलेंगे। तो अब बारी आती है इनके कनेक्शन की, इन चारों वायर के कनेक्शन की। तो कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हम आर्मेचर को लेके आते हैं। देखिए हमारा आर्मेचर आ गया है। अब देखिए इनका कनेक्शन समझते हैं, इन चारों वायर का कनेक्शन समझते हैं। तो देखिए हर एक कोयल से, ऊपर वाली कोयल हमारी, उसमें से कोई दोनों वायर में से कोई भी एक वायर, और इसी तरह हमारी जो नीचे वाली कोयल है उसके दोनों वायर में से कोई भी एक वायर। देखिए हमने ऊपर वाली कोयल में से एक वायर चूज कर लिया, कोई भी वायर चूज कर ले, और इसी तरह जो हमारी नीचे वाली कोयल है उसमें से भी कोई एक वायर चूज कर लिया हमने। देखिए हमने ये दो वायर चूज कर लिया। अब इन दोनों वायर के साथ आप कार्बन को अटैच करें। तो देखिए हमने ये दोनों के साथ कार्बन अटैच कर दी है और उसके बाद ये कार्बन हमने आर्मेचर के साथ अटैच कर दी है। तो इस तरह हमारे दोनों वायर का कनेक्शन हो चुका है। तो हमारे चार वायर में से दो वायर का कनेक्शन हो चुका है। अब हमारे पास दो वायर बचे हुए हैं। तो इन दोनों वायर के कनेक्शन के लिए हम सबसे पहले स्विच को लेके आते हैं। देखिए हमारा ये स्विच आ गया है। अब देखिए इन दोनों वायर में से, बचे हुए दोनों वायर में से कोई भी एक वायर आप रेड भी चूज कर सकते हैं या फिर ब्लू भी चूज कर सकते हैं, आप कोई भी वायर चूज कर सकते हैं। जैसे कि हमने ये हमारा जो रेड वायर है ये चूज कर लिया है, इसको स्विच के एक पॉइंट के साथ कनेक्ट कर देंगे। आप ब्लू भी चूज कर सकते थे, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप रेड ही चूज करें, ब्लू भी चूज कर सकते थे। तो अब हमारे पास चार वायर में से तीन वायर का कनेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। अब हमारे पास एक वायर बचा हुआ है। तो इसका कनेक्शन समझने के लिए हम बात करते हैं, जो हमारा Angle Grinder होता है उसमें से एक वायर बाहर निकलता है जो कि जाके पावर सप्लाई में लगता है। वो अंदर कहाँ कनेक्ट होता है? वो एक्चुअली यहीं पे कनेक्ट होता है। मीन्स दोनों वायर में से जो हमारे जो पावर सप्लाई के लिए हम दो वायर Angle Grinder के अंदर से बाहर निकलते हैं, उनमें से एक वायर तो हमारा जो स्विच का एक पॉइंट है उसके साथ कनेक्ट होता है, जो रिमेनिंग स्विच का एक पॉइंट है उसके साथ अटैच होता है, और जो दूसरा पॉइंट है वो हमारे इस फील्ड कोयल से जो एक वायर बचा हुआ है रिमेनिंग वायर, इसके साथ अटैच होता है। तो इस तरह देखिए दो वायर निकले ये और जाके पावर सप्लाई में लग गए। तो गाइस इस तरह आपके Angle Grinder की wiring होती है टोटली। आप इस डायग्राम की हेल्प से अपनी जो wiring को एक बेटर वे में समझ सकते हैं बजाय एक Angle Grinder के, एक्चुअल Angle Grinder के, क्योंकि वहाँ पे wiring ज़्यादा होने की वजह से कॉम्प्लिकेशन हो जाती है, आपके लिए वो समझना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। लेकिन इस डायग्राम की हेल्प से आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको एक एक्चुअल Angle Grinder को खोल के आपको उसकी wiring समझाऊंगा। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, आगे मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। और गाइस इसके अलावा अगर आपको किसी भी पावर टूल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप किसी पावर टूल के किसी भी स्पेयर पार्ट को परचेज करना चाहते हैं जिसकी वजह से आपका पावर टूल ख़राब हो गया है, तो आप उस स्पेयर पार्ट्स को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ढूंढ सकते हैं। किसी पावर टूल का स्विच हो या फिर किसी पावर टूल का इंटरनल पार्ट हो, तो आप उसको डिस्क्रिप्शन में जाके ढूंढ सकते हो। हो सकता है आपको पार्ट मिल जाए और आपका पावर टूल repair हो जाए। और इसके अलावा अगर आप किसी भी पावर टूल को परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें, क्योंकि वहाँ पे मैंने जो मेरे हिसाब से जो बेस्ट प्रोडक्ट हैं, बेस्ट ब्रांड के बेस्ट प्रोडक्ट हैं, वो मैंने लिस्ट कर रखे हैं, वहाँ से आप उनको परचेज कर सकते हैं। So thank you guys, thank you for watching this video. आगे मिलते हैं किसी और वीडियो में।